wordpress पर थीम अपलोड कैसे करें। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा wordpress पर ब्लॉग बनाने के बाद जो सबसे पहला काम होता है वो है ब्लॉग डिज़ाइन करना। और wordpress में थीम्स को अपलोड करके आप बड़ी आसानी से अपनी वेबसाइट को एक अट्रैक्टिव और प्रोफेशनल लुक दे सकते हैं। अगर आप wordpress में सर्च करेंगे तो आपको बहुत सी पॉपुलर, फीचर्ड और लेटेस्ट थीम्स मिल जाएंगी, जिनको सेलेक्ट करके आप फ्री में अपने ब्लॉग पर अपलोड कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर आप प्रीमियम थीम्स को फ्री में यूज़ करना चाहते हैं तो फ्री में प्रीमियम थीम्स को अपने wordpress blog में अपलोड करना चाहते हैं तो वो भी आप इजीली कर सकते हैं। इसका तरीका मैं पहले एक वीडियो में शेयर कर चुका हूं, जिसे आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। फिलहाल आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे wordpress blog में थीम अपलोड करने के बारे में। तो दोस्तों, अगर आप एक न्यू ब्लॉगर हैं और wordpress प्लेटफॉर्म पर आपका ब्लॉग है तो अपने ब्लॉग में थीम अपलोड करने के लिए सबसे पहले आपको wordpress में लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद wordpress डैशबोर्ड के लेफ्ट साइड मेन्यू में आपको अपीयरेंस ऑप्शन पर माउस पॉइंटर को टच करना है। इसके बाद थीम्स ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब अगर आप अपने wordpress blog में ऑलरेडी थीम्स को इंस्टॉल कर चुके हैं तो इस तरह से आपकी इंस्टॉल्ड थीम्स आपके सामने आ जाएंगी। इन्हें आप एक्टिवेट करके यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आपने अभी तक एक भी थीम को इंस्टॉल और एक्टिवेट नहीं किया तो यहाँ पर आपको ऐड न्यू थीम का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कई सारी पॉपुलर, फीचर्ड और लेटेस्ट थीम्स आ जाएंगी। इनमें से आप अपनी पसंद की थीम को चूज़ कर सकते हैं, चूज़ करके उसे इंस्टॉल कर सकते हैं और इंस्टॉल करके अपने ब्लॉग में एक्टिवेट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको टॉप में कुछ ऑप्शंस मिल जाएंगे जिनके थ्रू आप अपनी पसंद की थीम को सर्च कर सकते हैं। Popular, latest blog themes, favourite और फीचर्ड थीम्स को फिल्टर करके देख सकते हैं और उन्हें इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर कोई थीम पसंद आ रही है तो उसे आपको चूज़ कर लेना है। चूज़ करने के बाद उस थीम में आपको इंस्टॉल ऑप्शन पर क्लिक करके पहले उस थीम को इंस्टॉल कर लेना है। इसके बाद कुछ ही देर में आपकी सिलेक्टेड थीम इंस्टॉल हो जाएगी। इंस्टॉल होने के बाद एक्टिवेट ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों, आपके wordpress blog में आपकी सिलेक्टेड थीम अपलोड हो जाएगी, जिसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इस थीम में कस्टमाइज ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस थीम का प्रीव्यू देख सकते हैं। आपके ब्लॉग में किस तरह से ये थीम अपीयर होगी उसका प्रीव्यू आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके साथ ही लेफ्ट साइड में दिए गए अलग-अलग ऑप्शंस के थ्रू आप इस थीम को अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज भी कर सकते हैं। तो इस तरह से फ्रेंड्स, अपने wordpress blog में आप अपने अकॉर्डिंग किसी भी थीम को अपलोड कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।